नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने channel HP Amit Education में। आज की ये जो वीडियो है जेबीटी और बीएड दोनों के लिए जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, क्योंकि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं जो सभी को मालूम नहीं हैं। आज यहाँ पे न्यूज़पेपर के माध्यम से अपडेट लगी है कि जेबीटी बनाम बीएड केस में एक और याचिका दर्ज हुई है। बट उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो दिन पहले एक अपडेट लगी हुई थी जिसमें कहा गया था कि जो जेबीटी का पोस्ट कोड 721 है, जिसमें छः सौ सतारह पोस्टें हैं, उनका जो परीक्षा परिणाम है वो आ सकता है। बट ये जो न्यू याचिका दर्ज हुई है इसमें कहा गया है कि 2 सितंबर को जो है इसकी सुनवाई होगी, तब तक जो है जो रिजल्ट है वो आने के चांसेस कम है। कुछ दिन पहले डॉक्यूमेंटेशन का डाटा आया था जिसमें 1000 प्लस जो कैंडिडेट हैं जिन्होंने डॉक्यूमेंटेशन में पार्ट नहीं लिया था, और जो बाकी कैंडिडेट हैं उनमें जो है जो डॉक्यूमेंटेशन है वो हुई थी, बट उसमें जो 200 कैंडिडेट थे वो अंडर प्रोसेस थे। मीन्स वहाँ पर कहीं पे भी कहा नहीं गया था कि वो बीएड के हैं। हाँ, हो सकता है कि वो बीएड के हों, बट वहाँ पे मेंशन नहीं था। हम आपको बता दें जब डॉक्यूमेंटेशन हुई थी तो पर्सनली हमने भी उसमें विजिट किया था, तो जो जेबीटी वाले हैं उनसे जेबीटी का टेट लिया जा रहा था जो 2018 से पहले का है, और जो बीएड वाले हैं उनसे बीएड का टेट जो वहाँ पर लिया जा रहा था। तो कंडीशन दोनों के लिए सेम रखी गई थी कि जो आरएनपी रूल्स हैं जिनके अकॉर्डिंगली जो कमीशन हुआ था उससे पहले का टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए था। तो जेबीटी वालों के लिए जेबीटी का टेट और बीएड वालों को बीएड का टेट जो वहाँ पर एलिजिबल किया गया था। बट यहाँ पे जैसे अपडेट आती है कि 200 स्टूडेंट जो है वो बीएड के हैं, अगर उनमें से कोई भी जो कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि उनका जो है जेबीटी का टेट वहाँ पर लिया गया है। बट वहाँ पर जो मोस्टली जो जेबीटी का टेट जेबीटी वालों से लिया गया था और बीएड का टेट बीएड वालों से लिया गया था। कमीशन के बाद जिनका टेट क्लियर हुआ था, चाहे वो बीएड के हैं या फिर जेबीटी के हैं, उनका जो टेट है वो कंसीडर नहीं किया गया था। तो बीएड वाले जो हैं उनका जो जेबीटी का टेट अगर कमीशन के बाद का जो क्वालिफाई था तो वो वहाँ पर नहीं लिया गया था। तो ये जो इम्पोर्टेंट अपडेट है। और बीएड का ऐसा कोई कैंडिडेट है जिसका 2018 के पहले का जेबीटी का टेट लिया गया है तो वो कमेंट करके बता सकता है कि ये इन्फॉर्मेशन राइट है। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि एजुकेशन फील्ड की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होती है वो आपको हम प्रोवाइड करवाते हैं। धन्यवाद।